Hi guys welcome to Baisakhi's diary कैसे हो आप सब गाइस I hope आप सब ठीक होंगे। और यहाँ मैं chicken biriyani की प्रिपरेशन कर रही हूँ जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। हम आज आठ आठ लोगों के लिए chicken biriyani बनाए थे। तो मैंने फर्स्टली चिकन को धो के मैंने ले लिया है। ये लेग पीस ही लिया है। तो वो सब ले लिया। उसके बाद हम चिकन में अदरक, लहसुन और प्याज थोड़ा दिया था और उसमें गरम मसाले जो होते हैं, खड़े गरम मसाले, उसको दे के पीस के उसी का पेस्ट दे रही हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ हल्दी दे दिया और नमक दिया है। उसके बाद थोड़ा नमक कम लगा तो और नमक हमने दिया और उसमें जो क्यूमिन पाउडर, कोरिएंडर पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्ची दिया क्योंकि हम बहुत सारे मिर्च भी देने वाले थे तो इसीलिए थोड़ा सा लाल मिर्च दिया। और यहाँ पे सारे जो मसाले होते हैं ना, सब हमने डाला, चिकन मसाला है और जो बिरयानी मसाला होता है वो, और ये क्यूमिन पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, ये सब भी दिया। उसके बाद जो मिर्ची काट के रखे थे उसको चीर के रखे थे, उसको भी थोड़ा दे दिया। उसके बाद उसमें हमने कर्ड डाला, जो कर्ड टंगा हुआ दही होता है ना, उस टंगा हुआ <coughs> मैंने एक कॉटन के कपड़े में उसको उसका पानी सारा निकाल दिया था, तो उसको ही हमने उसी टंगे हुए दही को उसी में दे दिया। और सब सारे मसाले और दही सब दे दे के चिकन को अच्छे से मैरिनेट कर लिया। और हाँ, आप वो जो लेग पीस है उसको थोड़ा आ, काट लेना, आ, थोड़ा सा कट कर लेना, क्योंकि मसाले उसके अंदर जाएगा ना, जब वो करी में जाएगा उसमें मसाले जाएंगे, इसीलिए थोड़ा सा कट लगा देना। हम भूल गए थे तो उस उसके बाद हमने कट लगा दिया। इसको अच्छे से मिलाना होगा तो मसाले सारे उसमें अच्छे से चले जाएंगे।
उसके बाद chicken biriyani प्रिपरेशन करने के लिए यहाँ पे चूल्हा में, यहाँ पे हाँ यहाँ पे हम का, काट के जो चूल्हा होता है ना, उसमें हम बना रहे थे। यहाँ पे हम चावल बनाने के लिए उसमें जो खड़े गरम मसाले होते हैं, उसको बिठा दिया है, उसको पानी में दे दिया है और उसमें थोड़ा घी डाल दिया है। नमक डालना भूल गए थे तो उसको बाद में ही डाल दिया हमने। और यहाँ पे चावल डल रहा है और उस, वहाँ पे जो प्याज है, प्याज को अच्छे से फ्राई करके हमने निकाल लिया था। उसके बाद देखिए हम उसी जो फ्राई किए हुए जो प्याज था, उसमें जो फ्राई किए हुए प्याज था, उसमें ही चिकन को हमने बिठा के बना लिया था। उसके बाद यहाँ पे लेयरिंग करना स्टार्ट हो गया है। नीचे जो चिकन करी का चिकन है, कुछ चिकन है, उसको दे दिया है। उसके बाद उसके ऊपर हम जो चावल उबाल के रखे थे ना, थोड़ा एट्टी सेवेंटी परसेंट ही आप उबालना, उसको चावल चावल को वहाँ पे लेयरिंग कर रहे हैं। ये देखिए सारा चावल हमने डाल दिया है। अच्छे से फैला लीजिएगा, चावल अच्छे से फैला लीजिएगा। उसके बाद मैंने उसके ऊपर जो प्याज तल के रखा था ना, उसको डाल दिया मैंने। और उसके ऊपर थोड़ा बिरयानी का जो मसाला होता है उसको छिड़क दिया थोड़ा। उसके बाद फिर से जो चिकन था लेयरिंग कर दिया चिकन को डाल के। और थोड़ा जो चिकन का मसाला बचा हुआ था उसको भी थोड़ा सा डाल दिया उस राइस के ऊपर ही। उसके बाद चिकन को डालने के बाद दो जो बचा हुआ राइस था उसको भी हमने ऊपर डाल दिया और उसको डाल के ढक दिया, राइस को डाल के ढक दिया।
मैं यहाँ पे उस राइस को अच्छे से ढक रही हूँ चिकन के ऊपर। उसके बाद राइस को अच्छे से ढकने के बाद चिकन के ऊपर उसमें मैंने जो प्याज था तला हुआ उसको दे दिया, थोड़ा सा घी दिया था और थोड़ा सा केवड़ा वाटर और रोज़ वाटर और थोड़ा सा कलर दिया था कलर होने के लिए। उसके बाद उसको ढक के चूल्हा में उसके ऊपर एक काट जो होता है उसको दे दिया था, उसको बिठा दिया था चूल्हा में। दस मिनट के लिए उसको स्टीम में बिठा दिया था। देखिए गाइस, बिरयानी रेडी हो गया है। मैंने एक भी बॉईल कर लिया था तो एक भी हमने दे दिया है उसके ऊपर। और बिरयानी बहुत टेस्टी था और थोड़ा नमक कम हुआ था बट बहुत ही टेस्टी था। आप अगर अच्छा लगा है तो आप भी घर में ज़रूर बना के खाइएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि कैसा लगा। और हाँ, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना। Okay guys.